नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में जाना था स्री गणेश जी के जन्म की कथा के बारे में और उनके प्रतिकात्मक तत्यों के बारे में इस वीडियो में हम बताएंगे कि जिस हाथी का मस्तक श्री गणेश को मिला था, वह कौन था और उसके शिर काटने के पिछे क्या कारण था पौराणिक कथाओं में से एक कथा में उस हाथी के बारे में वर्णन है चलिए जानते हैं उस कथा के विशे में विस्तार से गजासूर नाम का एक डानव था, वह शिवजी का भक्त था, वह हाथी स्वरुप का बलवान डानव था पिछे इस वर्दान प्राप्त करने के लिए गजासूर ने शिव की घोर तपस्या की भगवान सीव उसकी तपस्या से प्रसन्न हुए और उसको वर्दान देने के लिए प्रकट हुए गजासुर ने ऐसी शक्ति मांगी कि वह अपने सरीर से निरंतर अगनी का उत्सर्जन कर सके ताकि कोई शत्रू उसके निकट ना आ सके सीव जी ने उसको ततास्तो किया और अधर्श्य हो गए इतने से गजासुर संतुष्ट न हुआ फिर उसने पुनह तपस्या की और सीव जी को प्रसन्न किया इस बार गजासुर ने सीव जी से अनुरोत किया कि वे गजासुर के पेट में निवास करें सिव जी ने वह बात भी मान ली कहते हैं सिव जी अपने भक्तों की बात बड़ी चल्दी मान लेते हैं इसलिए उन्हें भोले नाथ भी कहा जाता है कुछ समय पस्चात पारवती सिव जी को खोजने लगी और व्याकुल होने लगी जब कुछ ने सुझा तब वे विश्णू जी के पास गई और अपनी व्यथा बताई विश्णू जी ने दिविदर्ष्टी से देखा और आश्वासन देते कहा कि वे शुरक्सित हैं आप कैलास लोट जाएं किन्तु पारवती जी ने वह बात नह मानी पारवती जी ने आगरह किया कि वे शिवजी को सीग्राती सीग्र कैलास पर आने के लिए कहें पारवती जी के आगरह से विश्णू जी को सीवजी को कैलास फेजने का प्रबंद करना पड़ा उन्होंने एक छोटा नाटक रचा वे स्वयम बासुरी वाले बन गए और नंदी को नाचते हुए बैल के रूप में परिवर्तित किया फिर वे दोनों गजासुर के पास कए और नित्य का मनमोहक प्रदर्शन किया उनका नित्य देखकर गजासुर अती प्रसन्न हुआ और पूछा के बताओ तुम्हें क्या चाहिए संगीतकार के रूप में विश्नु ने कहा क्या तुम मुझे दे सकते हो जो मैं चाहता हूँ गजासुर ने कहा तुमने मुझे समझ क्या रखा है मैं तुम्हें जो चाहिए सीख्र दे सकता हूँ विश्नु जी ने कहा ठीक है तो फिर सिवजी को अपने सरीर से मुक्त करो गजासुर समझ गया कि यह श्रीहरी विश्णु ही है क्योंकि वही है जो यह बात को जान सकते हैं फिर गजासुर ने श्यूजी को मुख्त किया किन्तु उसने एक उपखार मांगा गजासुर ने कहा कि मुझे ऐसा आशिर्वात दो कि जब मेरी वृत्यु हो मेरा कोई एक अंग आपके समीप रहे और वह पूजनिय बने गजासुर को इस इच्छा के लिए श्यूजी ने आशिर्वात दिया तो इस तरह गजासुर के इस वर्दान को पूरा करते हुए जब स्री गणेश का सर कटा तब गजासुर नाम के दानो हाथी का सर उस पे प्रस्थापित किया गया दोस्तो ये थी कहानी गजासुर की और उस वजह की जिसके कारण उसका सर स्री गणेश को मिला दोस्तों यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे अन्य लोगों के साथ शेर करें इस तरह के अन्य वीडियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक को क्लिक करें पवरानी कथाओं के विशे में जानने के लिए चैनल से जुड़े रहें और इसी सब्सक्राइब करें धन्यवाद जैश्री कृष्णा